Welcome back to Adroit Competitive Classes. तो बच्चे मैं आपका आपके अपने परिवार में फिर से स्वागत करता हूं। तो बच्चे जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम reasoning का चैप्टर कर रहे थे जिसका नाम था DICE. आज उसकी दूसरी क्लास है। तो पहले तो हम जो हमने कल किया था उसकी एक छोटी सी प्रैक्टिस करते हैं, और दूसरा उसके अंदर एक्स्ट्रा क्वेश्चन करने वाले हैं जो सेकंड टाइप के क्वेश्चन है, यानी ओपन DICE. इतनी बात आ रही है बच्चे समझ में। तो पहले जो हमने क्लोज DICE करी थी उसके क्वेश्चन करेंगे, दूसरा हम लोग आज जो करने वाले हैं वो ओपन DICE के और एक्स्ट्रा क्वेश्चन करने वाले हैं। इतनी बात आई बच्चे समझ में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चे आज जो हमारा है वो टेन डे, डे नंबर टेन, ठीक है। अभी तक हम लोगों की नौ क्लासेस हो चुकी हैं, कुछ चैप्टर हम कवर कर चुके हैं, कुछ चैप्टर अभी बाकी हैं। मुश्किल से एक, आपका एक महीने के अंदर अंदर ये सारा सिलेबस कवर अप हो जाएगा। उसके बाद हम लोग लगाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस, जिससे आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी और अच्छे खासे आप क्वेश्चन कर पाएंगे। तो चलिए चलते हैं। ये देखो बच्चे, आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन है, बट इस फर्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं एक काम करता हूँ, एक क्वेश्चन जो हमने कल किया था उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। कल हम लोगों ने तीन रूल पढ़े थे। Rule number one, rule number one क्या कहता है, ये देखो बच्चे, अपने पास DICE है, अगर कोई एक नंबर, कोई अगर एक नंबर सेम सरफेस पर है, जैसे मान लेते हैं यहाँ भी वन है, मान लो यहाँ लिख लेते हैं फोर है, ये फोर है, यहाँ थ्री टू और ये फोर फाइव और सिक्स, ठीक है। पहले हमने क्या पढ़ा था, common number on same side. अब यहाँ देखना, यहाँ फोर, यहाँ पर भी four, common number same side हो गया। तो बाकी DICE के अंदर जो सरफेस होंगे वो क्या होंगे, एक दूसरे के बराबर होंगे, सेम सरफेस सेम सरफेस के बराबर होगा, यानी सेम साइड सेम साइड के बराबर होगी। इसका मतलब ये तीन किसके बराबर होगा, पाँच के, और ये दो किसके बराबर होगा, छः के, ठीक है। इसका मतलब बराबर नहीं, अपोजिट होंगे। तीन के अपोजिट क्या होगा, पाँच, दो के अपोजिट कितना होगा, छः, तीन के अपोजिट क्या आ जाएगा, पाँच, और दो के अपोजिट कितना हो जाए, छः। तो चार के अपोजिट क्या आएगा, चार के अपोजिट आएगा बाकी बचा हुआ नंबर यानी एक। इतनी बात आई समझ में बच्चे। तो पहला तो टाइप का क्वेश्चन हमने ये किया था, पहला रूल हमने ये समझा था। अब रूल नंबर था सेकंड। रूल नंबर सेकंड में क्या कहा, अगर हमारे पास कोई एक नंबर कॉमन है, क्या कहता, कोई एक नंबर कॉमन है लेकिन वो डिफरेंट साइड पे, जैसे मान लो यहाँ लिखा फोर टू थ्री और इधर लिखा है फोर सिक्स फाइव। यहाँ देखो इस बार फोर कहाँ पर है, फोर यहाँ है कॉमन, और ये भी कहाँ है, यहाँ पर। दोनों में एक नंबर कॉमन है, फोर और फोर कॉमन है। तो ऐसी सिचुएशन हम क्या करेंगे, इसको क्लॉकवाइज घुमा देंगे, इसको भी और इसको भी। क्लॉकवाइज घुमाने से कितना बनेगा, चार दो तीन। यहाँ हमने क्या लिखा, चार दो तीन, और यहाँ क्या लिखा, चार छः पाँच।
तो तीन के अपोजिट क्या आ गया? पाँच, दो के अपोजिट कितना आ गया? छः, और चार के अपोजिट कितना आएगा? बचा हुआ नंबर एक। इतनी बात आई बच्चे समझ में। सेकेंड रूल हमने ये पढ़ा था। और रूल नंबर क्या है? तीन। तीसरा रूल नंबर क्या कहता है? जब कोई दो नंबर कॉमन हो तब कैसे इस सिचुएशन को डील करेंगे। यहाँ देखो बच्चे, अपने पास दो DICE है और इन दो DICE के अंदर कोई भी दो नंबर कॉमन होने वाले हैं। जैसे यहाँ लिख लेते हैं एक चार पाँच, यहाँ लिख लेते हैं चार एक और तीन। अब क्या होगा, ध्यान से देखो, इनमें कॉमन क्या है? चार एक चार एक कॉमन है, तो बाकी बचा हुआ नंबर क्या होगा एक दूसरे के अपोजिट। पाँच के अपोजिट कितना होगा? तीन। तो पाँच के अपोजिट हमारा जो आंसर कितना आ गया? तीन। बाकी कितना बचा है? एक और चार। एक और चार के अपोजिट क्या होगा? वो नंबर जो हमें नहीं दिख रहे हैं, कौन से नहीं दिख रहे हैं यहाँ पर? एक तो हमें दिख नहीं रहा है दो, दूसरा नहीं दिख रहा है छः। तो एक के अपोजिट क्या आएगा? दो या छः, तो चार के अपोजिट क्या आएगा? छः या दो। इतनी बात आ रही है बच्चे समझ में? ठीक है। तो ये हमने तीन ही रूल पढ़े थे और इन तीन रूल के ऊपर आज सबसे पहले तो 25 क्वेश्चन का एक सेट लगाएंगे आज हम लोग। इतनी बात आ रही है बच्चे समझ में? चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, <clears throat> पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आपसे क्या पूछा है? पांच के अपोजिट बताओ। किसके अपोजिट बताना है? पांच के अपोजिट। तो पांच के अपोजिट क्या होगा बच्चे, देखना एक बार, दो एक पाँच दो एक चार। मैंने क्या बताया था, जहां पर दो नंबर कॉमन हो तो एक बचा हुआ नंबर एक दूसरे के अपोजिट होता है। देखना बच्चे, दो एक दो एक, तो जो आपके पास पाँच है वो किसके अपोजिट हो जाएगा? चार के अपोजिट हो जाएगा। तो पाँच के अपोजिट कितना आ गया? पाँच के अपोजिट कितना आ गया? चार है। यहाँ पर पाँच के अपोजिट पूछा, चार, ऑप्शन डी। ये बात आ रही है बच्चे समझ में? ठीक है, चलो अब आगे चलते हैं। ऐसे ही सवाल है, फटाफट देखते हैं कितना टाइम लगता है इन पच्चीस क्वेश्चन को करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चे, दो तीन एक छः तीन पाँच, यहाँ कॉमन क्या है अपने पास? यहाँ कॉमन है अपने पास तीन और तीन। ठीक है, एक ही नंबर कॉमन है तीन और तीन। क्या करेंगे, इसको क्लॉकवाइज घुमा देंगे, कितना आएगा? तीन एक दो, और यहाँ पर तीन पाँच छः। तो देखना दो के अपोजिट छः, एक के अपोजिट पाँच, तीन के अपोजिट बचा हुआ नंबर कितना आएगा? चार। बचा हुआ नंबर कौन सा है? चार। तीन के अपोजिट कितना आ गया? चार। क्या पूछा है? चार के अपोजिट कौन सा होगा? चार के अपोजिट कौन सा होने वाला बच्चे? तीन, ऑप्शन ए। इतनी बात आ रही बच्चे समझ में? देख लो कितनी जल्दी क्वेश्चन हो रहे हैं। तीन बेसिक रूल पता है, फटाफट क्वेश्चन हो जाएंगे आपके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चे, <clears throat> यहाँ देखो तीन पाँच एक तीन दो छः, दोनों के अंदर, दोनों के अंदर एक नंबर ही कॉमन है, वो कितना है? तीन। ये भी तीन, ये भी तीन, और क्या सेम ही सरफेस पे है। कहाँ पर है? सेम सरफेस पे। तो बाकी जो सरफेस है वो एक दूसरे के क्या होंगे? अपोजिट होंगे। यानी एक के अपोजिट क्या होगा? दो, पांच के अपोजिट क्या होगा? छः। अदरवाइज आप इसे क्लॉकवाइज भी घुमा सकते हो। देखना बच्चे ये कितना आएगा? तीन पाँच एक, और ये आ जाएगा तीन छः दो। क्लॉकवाइज घुमा देना ऐसे, ठीक है। तीन पाँच एक तीन छः दो। तो क्या पूछा? पाँच के अपोजिट कितना आएगा? पाँच के अपोजिट कितना आ गया? छः, ऑप्शन सी। क्लियर है बच्चे ये बात? ऐसे ही मजेदार सवाल और देखते हैं हम लोग। यहाँ आ जाओ बच्चे, यहाँ देखो क्या कहता है, एक के अपोजिट क्या होने वाला है। यहाँ देखना एक बार बच्चे, छः चार छः चार, जहाँ दो नंबर कॉमन है तो बचा हुआ नंबर जो दिख रहे हैं आपको एक दूसरे के अपोजिट होंगे, तो एक के अपोजिट क्या होने वाला है, पाँच। इसने पूछा एक के अपोजिट क्या होगा, तो ऑप्शन कितना आएगा, बी, यानी पाँच। आगे चलते हैं बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो एक बार आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फटाफट करके देखो एक बार, ट्राई करो एक बार खुद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना बच्चे क्या आएगा इसके अंदर, एक दो तीन और एक छः पाँच। देखना एक बार, एक और एक क्या है, कॉमन, तो बाकी बचे हुए नंबर क्या होंगे, एक दूसरे के अपोजिट होने वाले हैं। ठीक है, आप इसको क्लॉकवाइज घुमा के भी लिख सकते हो। क्या आएगा बच्चे, एक दो तीन, ये कितना आएगा, एक छः पाँच। चार के अपोजिट पूछा है, तीन के अपोजिट पाँच, दो के अपोजिट छः, एक के अपोजिट बचा हुआ नंबर कितना आ गया, चार, तो चार के अपोजिट कितना आएगा, एक, तो ऑप्शन कितना आ गया, ए। क्लियर हो रही बात बच्चे? चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है और आपसे पूछा गया है दो बिंदु के विपरीत क्या होने वाला है। देखना यहाँ चार है, यहाँ छः है, यहाँ कितना है, पाँच, यहाँ चार एक और दो। देखो सेम सरफेस, ऊपर वाले सरफेस पे कितना है, चार, इस वाले सरफेस पे भी कितना है, चार, तो बाकी जो सरफेस है वो एक दूसरे के क्या होने वाले हैं, अपोजिट, यानी पाँच के अपोजिट क्या होगा, दो, छः के अपोजिट कितना होगा, एक, पाँच के अपोजिट दो, छः के अपोजिट एक, दो के अपोजिट पूछा है तो पाँच के अपोजिट कितना आ गया, दो, तो ऑप्शन कितना आ गया, सी। ये बात आ रही है बच्चे समझ में। अदरवाइज अपना ब्रह्मास्त्र चलाओ। ब्रह्मास्त्र क्या था, वही एक रूल जो आपको लगाना है, कॉमन नंबर है, कॉमन नंबर लिख के आपको क्या करना है, क्लॉकवाइज घुमा देना। लिखो चार छः पाँच, ये चार है, ये छः है, कितना है, पाँच। यहाँ आप लिखोगे ये चार छः पाँच, इधर देखना चार एक दो, ये आ गया चार एक दो, तो पाँच के अपोजिट कितना आ गया, दो, छः के अपोजिट कितना आ गया, एक, चार के अपोजिट बचा हुआ नंबर तीन। ऐसा करने से छः के छः आंसर आ जाएंगे। दो के अपोजिट पूछा है तो कितना आ गया, पाँच, पाँच लगाओ, आगे निकलो। ये बात आ रही है बच्चे समझ में। बेहतरीन तरीके से हम अपनी प्रिपरेशन करने वाले हैं, प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे। देखो मैंने आपको पहली ही क्लास में ही बोला था, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस उतने अच्छे नंबर, उतना ही कम टाइम लगने वाला है। क्लियर है बच्चे बात? चलो अगला क्वेश्चन देखना बच्चे, दो के अपोजिट बताना है। किसके अपोजिट बताना है, दो। यहाँ देखना दो तीन छः एक तीन पाँच। यहाँ देखना कॉमन नंबर क्या है, तीन और तीन कॉमन नंबर है। तो अगर तीन और तीन कॉमन नंबर और सेम ही साइड है तो बाकी साइड एक दूसरे के अपोजिट होती है। तो दो के अपोजिट कितना आ जाएगा, एक, छः के अपोजिट कितना आ जाएगा पाँच, दो के अपोजिट पूछा था, दो के अपोजिट कितना आ जाएगा एक। ये बात आ रही समझ में? बाकी फिर अपना ब्रह्मास्त्र लगा सकते हो। ये तीन था, तीन छः दो, इधर आओ तीन पाँच एक। अब यहाँ देखो दो के अपोजिट एक, छः के अपोजिट पाँच, चार के अपोजिट बचा हुआ नंबर तीन। तो किसके अपोजिट पूछा, दो के अपोजिट, दो के अपोजिट कितना आ गया एक। ये बात आई समझ में? ये वाला रूल सब में लगेगा, ये बात आई समझ में। बाकी तीन रूल हमने पढ़ रखे हैं, वो लगाते हैं। आगे चलो बच्चे, at the rate star minus at the rate plus star star plus dollar dollar plus eight. किसके अपोजिट पूछा है आपसे? आपसे पूछा है स्टार के अपोजिट, ठीक है। अब यहाँ देखना बच्चे, इन दोनों के अंदर मेरे को डॉलर और प्लस, डॉलर और प्लस दो चीज़ें कॉमन आ रही है। जहाँ पर दो चीज़ें कॉमन आ रही हो तो बाकी बची हुई एक दूसरे के अपोजिट होती है। तो यहाँ देखो डॉलर के अपोजिट, सॉरी स्टार के अपोजिट कितना आ जाएगा एट, स्टार के अपोजिट कितना आ जाएगा एट। ये बता रही समझ में? इतने आसान आसान से सवाल है बच्चे, करोगे तो बेहतर तरीके से प्रिपरेशन होगी। आगे चलो, अब क्या पूछता है, दो के अपोजिट बताओ। इस बार कितनी DICE दे रखी हैं, चार चार। क्या करना है हम लोगों को, इन चार में से कोई भी दो ऐसी निकाल लो जिसमें से कोई एक ही नंबर कॉमन हो और क्लॉकवाइज घुमा के अपने आंसर निकाल लो। यहाँ देखो बच्चे, दो पाँच तीन छः पाँच चार, पहले दूसरे में देख लो पाँच और पाँच कॉमन है, क्लॉकवाइज घुमा लो। अदरवाइज जब सेम साइड होते हैं तो सेम साइड वाली जो सतह होती है, साइड होती है वो बराबर होती है। इसका मतलब दो के अपोजिट छः, तीन के अपोजिट चार, तो दो के अपोजिट पूछा कितना आ जाएगा, सीधा सीधा छः आ जाएगा। ये बता रही समझ में? सीधा आंसर निकालना तो ऐसे आ जाएगा, छः के छः निकालने क्या करोगे, यहाँ देखना, यहाँ कितना आएगा पाँच तीन दो, क्लॉकवाइज घुमा दिया पाँच तीन दो, इधर पाँच चार छः, पाँच चार छः, तो पाँच के अपोजिट कितना आ गया एक, दो के अपोजिट पूछा था कितना आ गया छः। ऐसे निकालोगे छः के छः निकलेंगे और रूल वाइज चलोगे तो जल्दी आपके आंसर आने वाले हैं। ये बात आई समझ में बच्चे? चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, छः के अपोजिट पूछा है, ठीक है, छः के अपोजिट यहाँ देखो बच्चे, ये आपके पास कितना है छः, क्लॉकवाइज घुमाओ, और एक ही आपके पास कितना है छः, इसको भी क्लॉकवाइज घुमाओ, कितना आ जाएगा आपके पास ये छः दो तीन, इधर छः पाँच चार, तीन के अपोजिट चार, दो के अपोजिट पाँच, छः के अपोजिट बचा हुआ नंबर एक, तो छः के अपोजिट कितना आ गया एक का ऑप्शन बी लगाओ और आगे निकलो। आगे चलते हैं बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि नीचे दिए गए पासा एक मानक पासा है तो दो के अपोजिट क्या होगा। अब मैंने तुम्हें दो चीज़ें बता रखी हैं, एक होता है स्टैंडर्ड DICE, दूसरी होती है नॉर्मल DICE. अब ध्यान से सुनना, जो अपने पास नॉर्मल DICE होती है, नॉर्मल DICE के अंदर मान लो इस तरीके से एक DICE दे रखी है तुम लोगों को, और यहाँ लिख रखा है एक दो तीन, और आपसे पूछा जाता है एक के अपोजिट बताओ, दो के अपोजिट बताओ और तीन के अपोजिट बताओ। आप क्या कहोगे, एक के अपोजिट जो नंबर दिख रहे हैं इसके अलावा कोई भी हो सकता है, यानी चार, पाँच या छः। ऐसे यहाँ भी चार, पाँच या छः, इधर भी चार, पाँच या छः। लेकिन अगर यही DICE, अगर ये नॉर्मल है तो ये आंसर आएंगे, लेकिन अगर यही DICE क्या होती, स्टैंडर्ड होती, क्या होती, स्टैंडर्ड। अगर स्टैंडर्ड होती तो सम ऑफ अपोजिट साइड कितने होते, सेवन। इसका मतलब एक के अपोजिट होता छः, दो के अपोजिट होता पाँच, तीन के अपोजिट होता चार। इतनी बात आ रही समझ में। यहाँ आंसर फिक्स होते हैं हमारे, लेकिन यहाँ आंसर फिक्स नहीं है। तो इस सवाल के अंदर इसने क्या पूछा, दो के अपोजिट बताओ। कहता है भाई देखो दो के अपोजिट कितना आएगा, पाँच आएगा। दो के अपोजिट कितना आएगा, पाँच, क्योंकि दोनों को जोड़ देंगे कितना आएगा, सात। तो आंसर कितना आ गया अपने पास, पाँच। अगर ये पूछता छः के अपोजिट बताओ, आप बोलोगे एक, चार के अपोजिट बताओ, आप कितना बोलते, तीन। तीनों ही निकाल दिए हम लोगों ने। ये बात आई समझ में। अब आगे चलते हैं। चलो बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। <clears throat> If the following dice are standard then what will be the opposite of six. छः के अपोजिट बतानी है, छः के अपोजिट एक आ जाएगा, सीधा ही आंसर। ये बात आई समझ में। एक कहाँ है, ऑप्शन सी लगा और आगे निकलो। दो के अपोजिट पूछे तो पाँच, तीन के अपोजिट पूछे तो चार, खत्म। आगे चलो। In this dice what will be the opposite of three. ये DICE दे रखी है और कुछ नहीं बता रखा स्टैंडर्ड है कि नॉर्मल है। अगर स्टैंडर्ड बता रखा है तो ही हम आंसर निकालेंगे, लेकिन अगर स्टैंडर्ड नहीं बता रखा तो हम इसको नॉर्मल मान के आंसर निकालने वाले हैं। तो देखो इसने क्या लिखा है, तीन दो चार। भाई तीन के अपोजिट दो और चार तो नहीं आ सकते अपोजिट में, क्योंकि ये साथ में दिख रहे हैं। तो बाकी बचा कौन, एक और पाँच और छः। एक पाँच छः कहाँ दिख रहा है, ये रहा ऑप्शन ए में। ये बात आई समझ में। लेकिन अगर यही क्या होता, अगर यही स्टैंडर्ड आंसर होता, क्या होता, स्टैंडर्ड DICE होती तो तीन के अपोजिट चार आता। इतनी बात आ रही समझ में। लेकिन ये स्टैंडर्ड DICE नहीं है क्योंकि तीन और चार एक साथ दिख रहे हैं। क्लियर है ये बात। चलो बच्चे अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है, ये रहा। इस पासे में पाँच के विपरीत क्या होगा। देखना पाँच दो एक चार तीन छः, इन दोनों ही DICE में कुछ भी कॉमन नहीं है, और जब कुछ भी कॉमन नहीं होता है तो इनमें से कोई भी इसके अपोजिट आ सकता है। पाँच के अपोजिट चार भी आ सकता है, पाँच के अपोजिट छः भी आ सकता है, और पाँच के अपोजिट तीन भी आ सकता है। तो चार छः तीन ऑप्शन का है, चार छः तीन ऑप्शन ए। ये बात आई बच्चे समझ में। अगर कॉमन होगा तो, तो हम क्लॉकवाइज घुमा के आंसर निकाल सकते हैं, कोई कॉमन ही नहीं होगा तो हम आंसर भी नहीं निकाल सकते। आगे चलो बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, what can be opposite of this figure. यानी एक हमें क्या दे रखा है, एक वर्ग दे रखा है, यानी इस तरीके का एक फिगर दे रखी है और पूछा कि इसके अपोजिट क्या होगा। यहाँ देखो इन दोनों के अंदर एक चीज़ कॉमन है, वो क्या है, ये ट्रायंगल। क्लॉकवाइज घुमाओ, देखना बच्चे, ट्रायंगल, सर्कल और ये बन गया अपने पास स्क्वायर। यहाँ देखना ट्रायंगल, स्टार और ये बन गया डी। किसके अपोजिट पूछा है, इसके अपोजिट पूछा, आंसर कितना आ गया, डी ऑप्शन। ये बताइए बच्चे समझ में। चलो अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बच्चे, दो के अपोजिट पूछता है, क्या है दो के अपोजिट, दो बिंदु के विपरीत क्या होगा। यहाँ देखना बच्चे, पाँच चार छः दो एक पाँच, यहाँ कितना है पाँच, यहाँ भी कितना है पाँच। सेम नंबर आ गया दोनों DICE के अंदर। जब सेम नंबर होता है लेकिन डिफरेंट साइड होता है तो क्या करना है, क्लॉकवाइज घुमाना है। घुमाओ इसे क्लॉकवाइज, तो कितना आ जाएगा बच्चे ये पाँच, ये दो डॉट, ये सिंगल डॉट, इधर ये पाँच, ये कितना आ गया चार, ये कितना आ गया छः, पाँच चार छः। इतनी बात आ रही है बच्चे समझ में। तो पूछा क्या, दो के अपोजिट बताओ, दो के अपोजिट कितना आ गया चार, चार कहाँ है, ये रहा ऑप्शन ए में। एक के अपोजिट पूछता तो छः, पाँच के अपोजिट पूछता तो बचा हुआ नंबर कितना आता तीन। इतनी बात आ रही है बच्चे समझ में, बहुत बढ़िया। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ये ओपन DICE में पाँच के अपोजिट क्या होगा। ध्यान से सुनना, इन DICE के अंदर मैंने आपको एक लोगों को एक चीज़ बताई थी कि अल्टरनेट नंबर एक दूसरे के अपोजिट होता है, अल्टरनेट नंबर एक छोड़कर एक, यानी यहाँ पर पाँच होगा तीन के अपोजिट, चार होगा दो के अपोजिट और बाकी बचे हुए नंबर एक दूसरे के अपोजिट हो जाएंगे। पाँच के अपोजिट तीन, चार के अपोजिट दो, छः के अपोजिट एक। पूछा क्या है, पाँच के अपोजिट बताओ, तो पाँच के अपोजिट कितना आ जाएगा तीन, पाँच के अपोजिट कितना आ गया तीन। ये बात आई बच्चे समझ में, कितने आसान आसान से सवाल हैं। आगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, दो के विपरीत बताओ, एक DICE के अंदर कितने नंबर होते हैं टोटल छः। तो यहाँ देखना, एक के अपोजिट तीन, चार के अपोजिट पाँच, एक के अपोजिट कितना आ जाएगा तीन, चार के अपोजिट पाँच, तो बचा कितना दो, दो के अपोजिट कितना आएगा छः। ऑप्शन में है कहीं छः, ये रहा ऑप्शन में छः, तो कितना आंसर आ गया सिक्स। क्लियर है बात बच्चे ये। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आपसे पूछा गया है चार के अपोजिट बताओ। यहाँ देखना एक बार, पाँच के अपोजिट कितना आएगा छः, चार के अपोजिट कितना आएगा एक, चार के अपोजिट सीधा सीधा आंसर कितना आ गया एक। ये बात क्लियर है, लेकिन इसको कंप्लीट करते हैं एक बार, एग्जाम के हिसाब से तो क्लियर हो गया, लेकिन और भी कुछ पूछ लिया जाता तो क्या आता। यहाँ देखना बच्चे, एक के अपोजिट तो कितना आ गया चार, पाँच के अपोजिट कितना आ गया छः। अब दो के अपोजिट क्या आएगा, देखो दो के अपोजिट एक इस तरीके से नंबर बनने वाला है जिसमें ऐसे क्रॉस बनेगा। इतनी बात आ रही है बच्चे समझ में, इस तरीके से क्या बनेगा क्रॉस। ये बात क्लियर है। अब देखना यहाँ पर आपको क्या लिख रखा है, चारों तरफ प्लस माइनस इस तरीके से चीज़ें लिख रखी हैं, ठीक है। तो सबसे ऊपर क्या है एक बार देख लेते हैं।
चलो ये मिट गया, अभी इसको थोड़ा सा मिटा देते हैं। तो एक के अपोजिट चार, पाँच के अपोजिट छः, एक के अपोजिट चार, पाँच के अपोजिट छः, एक के अपोजिट चार, पाँच के अपोजिट छः, दो के अपोजिट क्या होगा, एक इस तरीके से क्रॉस बनने वाला है। इतनी बात आई समझ बच्चे, क्रॉस बनेगा। अब देखो ये थोड़ा सा विजिबल नहीं है, एक काम करते हैं इसको माइनस मान लेते हैं, ठीक है, इसको मल्टीप्लाई मान लेते हैं, इसको प्लस मान लेते हैं और इसको डिवाइड मान लेते हैं, ठीक है। तो देखो क्या बनने वाला है, सबसे पहले यहाँ आएगा माइनस, फिर आएगा क्रॉस, फिर आएगा प्लस का निशान, फिर क्या आएगा डिवाइड। ये बात आ रही है बच्चे समझ में? तो चार दो के अपोजिट ये बनने वाला है, इस बात को ध्यान रखना, आगे आने वाले सवालों में काम आएगा। अब चलते हैं बच्चे आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है। आपसे पूछा जाता है स्टार के अपोजिट क्या आने वाला है। ये देखो बच्चे, स्टार के अपोजिट यहाँ कॉमन क्या है, ये क्लॉकवाइज घुमाना है। जब क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो क्या आएगा देखो, ये, उसके बाद स्टार मार्क, उसके बाद एट द रेट, यहाँ देखना सी डॉलर और ये आ गया आपके पास एंड। तो किसके अपोजिट पूछा है, स्टार मार्क के अपोजिट पूछा है, क्या आ गया डॉलर, तो ऑप्शन कितना आ गया ए। इतनी बात आई बच्चे समझ में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करो फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्वेश्चन नंबर 21, फटाफट ट्राई करो बच्चे इसे। देखो एक दो तीन और एक पाँच छः, एक दो तीन और एक पाँच छः। देखो कॉमन नंबर कहाँ है, एक ही कॉमन नंबर है और सेम ही सरफेस पर है, तो बाकी सरफेस एक दूसरे के अपोजिट होंगे। तीन के अपोजिट छः, दो के अपोजिट पाँच। पूछा क्या है, पाँच के अपोजिट पूछा, तो आंसर कितना आ गया दो। ये बात आई समझ में। बाकी अपना ब्रह्मास्त्र है ही। देखो क्या लिखोगे, दो एक तीन एक पाँच छः, दो तीन एक दो तीन और एक पाँच छः। क्लॉकवाइज हमने घुमा दिया। देखो एक बार क्या किया हम लोगों ने, एक एक कॉमन था, एक इधर भी है एक इधर भी है, तो क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो एक दो तीन और इधर घुमाएंगे तो एक पाँच छः, तो दो के अपोजिट छः, दो के अपोजिट पाँच, तीन के अपोजिट छः, एक के अपोजिट बचा हुआ नंबर चार। ये बात आई बच्चे समझ में। तो ऑप्शन क्या आ गया, पाँच के अपोजिट पूछा, पाँच के अपोजिट कितना आ गया दो। क्लियर है बच्चे। देखो ये तो ब्रह्मास्त्र है, आपको क्या करना है, एक कॉमन नंबर मिल जाए, सिर्फ एक ही होना चाहिए। एक कॉमन नंबर मिला, क्लॉकवाइज उसे घुमा दो। आगे देखो बच्चे बाईसवां क्वेश्चन है और क्वेश्चन क्या कहता है कि दो के अपोजिट बताओ। एक छोटा सा रूल बताया था तुम लोगों को, दो DICE दे रखी हो और कोई दो ही नंबर कॉमन हो तो बचा हुआ नंबर क्या होता है एक दूसरे के अपोजिट। ये देखना पाँच तीन पाँच तीन, दो कोई नंबर दे रखे हैं कॉमन, तो दो के अपोजिट कितना आ जाएगा चार। यही पूछा कि दो के अपोजिट बताओ, कितना आंसर है चार। क्लियर है बच्चे, आगे चलो।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, in this dice given below which will be on the opposite side of C. C के अपोजिट कौन सा होने वाला है, देखना भाई, A B C A D E, A और ए कॉमन आ गया, ठीक है, same number on same side, common number on same side, तो सी के अपोजिट ई, बी के अपोजिट डी, तो सी के अपोजिट पूछा है, क्या ऑप्शन आ जाएगा, सी के अपोजिट ई, यानी ऑप्शन ए। इतनी बात आई बच्चे समझ में। आगे चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तीन DICE दे रखी हैं और पूछा गया आपसे चार के अपोजिट बताओ, किसके अपोजिट बताओ, चार। पहले में छः पाँच दो, दूसरे में एक दो चार, यहाँ दोनों में कॉमन क्या है, दो और दो कॉमन है, तो दो और दो कॉमन है, क्लॉकवाइज घुमा दो, कितना आ जाएगा, दो छः पाँच, इधर दो चार एक, तो चार के अपोजिट पूछा था तो चार के अपोजिट कितना आ गया, छः, छः का है ऑप्शन ए में। इतनी बात आई बच्चे समझ में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीसवां क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का। देखते हैं बच्चे क्या कहता है, what will be the opposite of one in the standard dice. Standard dice होता है मानक पासा, मानक पासा में एक के अपोजिट क्या होगा, हमें पता है दोनों का सम सात होना चाहिए, तो एक के अपोजिट कितना होगा, एक के अपोजिट कितना होने वाला है, एक के अपोजिट होता छः, पाँच पूछता था पाँच के अपोजिट होता दो, दो के अपोजिट कितना होता पाँच, छः के अपोजिट कितना होता एक। तीन नंबर अपने पास, एक दो तीन, एक के अपोजिट होगा छः, दो के अपोजिट होगा पाँच और तीन के अपोजिट कितना होगा चार। इतनी बात आई बच्चे समझ में, ठीक है। तो इसने पूछा था एक के अपोजिट बताओ, तो एक के अपोजिट कितना आ जाएगा छः, तो ऑप्शन ए। ये बात आई बच्चे समझ में। कितना टाइम लगा आज की क्लास में हम लोगों को, पच्चीस क्वेश्चन मुश्किल से दस मिनट में हो गए हैं। इतनी बात आई समझ में। थोड़ा सा फास्ट से करोगे तो पाँच छः मिनट में ही कवर हो जाएंगे। तो DICE जो है सबसे ईजी चैप्टर होता है। इतनी बात आई बच्चे समझ में। तो आज के सेशन को यही खत्म करते हैं, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन के अंदर। आज के लिए धन्यवाद।